हेलो माय ब्यूटीफुल फैमिली, कैसे हो आप सब? Bitcoin ऐसा लगता है कि जैसे अंगद का पाँव होता है ना, यहीं पे जम गया है 18 से बीस हज़ार डॉलर। और अभी तो बात करो उन्नीस हज़ार डॉलर तो ऐसा लग रहा है कि कितने सालों से यहाँ पर ये टिका हुआ है। और ये जो पेनफुल होता है ना, इसको देखना कि हम जो है उन्नीस हज़ार सौ दो सौ प्लस माइनस, वो ज़्यादा टॉर्चरिंग होता है, क्योंकि आदत है हमें bitcoin के अंदर पंप डंप फ्लक्चुएशन देखने की, मोमेंटम आते या आप कह सकते हो कि पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी देखने के लिए। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल जो आज की डेट में निकल के आ रहा है और एक शॉकिंग डाटा जो हमारे सामने आया है और हमें लगता है इसको आपके साथ में यहाँ शेयर करना ज़रूरी है क्रिप्टो क्वांट का। और यहाँ पर अगर जब हम उस डाटा को एनालाइज करते हैं तो आपको आइडिया लगेगा कि वेल्स का खेल क्या चल रहा है। और यही पूरा का पूरा आपको यहाँ पे इस वीडियो के अंदर समझाने वाले हैं पिछले पाँच साल में कब रिटेलर्स और कब वेल्स ने खेल किया और वहाँ पे मार्केट के अंदर क्या हुआ। अब ये बात ध्यान रखिएगा, इसको हम एक एनालाइज करने के लिए जब हम इस सिचुएशन में हैं, मार्केट डंप है और यहाँ से क्या हो सकता है, लोगों की जो उम्मीदें हैं वो कहीं ना कहीं ख़त्म होने लगती हैं। और यही चीज़ जब डाटा एनालाइज किया था, जब मार्केट पीक पे थी तो क्या हुआ, ये सारी बातें आपको समझना ज़रूरी है। और यहाँ पर आपका सब्र रखना बहुत ज़रूरी है ताकि इन फ्यूचर आप चीज़ों को समझ पाएँ और उसके हिसाब से थोड़ा सा टाइम, थोड़ा सा वक्त और दे पाएँ। क्योंकि पिछले नौ महीने की बात करते हैं या ये 2022 कुछ अच्छा नहीं हुआ है। दिवाली आने वाली है, आप सबको दिवाली की बधाइयाँ। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि दिवाली से आपका या Cryptocurrency मार्केट का माहौल अच्छा हो, ताकि आप यहाँ पे आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं, विशेस हैं, वो जल्दी से पूरी हो जाएं। और यहाँ पर शॉर्ट टर्म में क्या लगता है, ये भैया उन्नीस हज़ार डॉलर पे ऐसे धई जमा के क्यों बैठा हुआ है, उसको भी समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो बने रहिए हमारे साथ में। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगी, आपको ये डाटा समझ में आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। दोस्तों इतना कुछ है ना इस वीडियो के अंदर बताने के लिए, लेकिन मोटा-मोटा जो बड़ी बातें निकल के आ रही हैं, क्या न्यूज़ है वो आपको बता देते हैं ताकि आपको लगे कि मजाक नहीं होता है Cryptocurrency मार्केट के अंदर। सिर्फ एक बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, सचिन तेंदुलकर, उनका नाम शायद ही कोई होगा इंडिया में जो नहीं जानता हो, उन्होंने अपनी एनएफटी को लॉन्च कर रहे हैं वो, और वो अवेलेबल होंगी। अब एक और बड़ी बात जो निकल के आई है जिससे हम डायरेक्टली रिलेटेड हैं, और ये चीज़ आपको जानना ज़रूरी है।
Crypto exchanges crypto exchanges की बात कर रहा हूँ मैं, जितने भी बड़े बड़े एक्सचेंजेस हैं, छोटे हैं, उनका जब डाटा को एनालाइज किया गया तो जो बैलेंस है चार साल के लोएस्ट पे है। यानी कि अब बात करते हैं पिछले चार पाँच साल के अंदर इससे कम बैलेंस कभी भी नहीं रहा है। और आप ये रिकॉर्ड कीजिएगा, वो डाटा के अंदर हम आपको समझाने की कोशिश भी करेंगे जो अभी आपको दिखाने वाले हैं कि ये बैलेंस लो होने से एक्चुअल में मार्केट के लिए, Cryptocurrency market के लिए एक अच्छी बात ही है। माल सप्लाई कम होगी, डिमांड ज़्यादा है ही, फिलहाल तो डिमांड भी आप कह लीजिए ज़्यादा नहीं है, लेकिन यहाँ पे वेल्स के अंदर डिमांड है जिसका आपको समझना ज़रूरी है, वो आपको समझाने की कोशिश करेंगे। एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ या दो तीन इंपॉर्टेंट, इसलिए हम कह रहे हैं हमारे ट्विटर और Telegram को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है। ध्यान रखिएगा, स्कैमर से सावधान रहिएगा, स्कैमर्स हैं बहुत सारे जो हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं। इतना कुछ चल रहा है यहाँ पर। टेस्ला की एक बड़ी बात जिसकी वजह से हमने एक पैनिक देखा था क्वार्टर टू के अंदर, उन्होंने 75% bitcoin अपने बेचे थे, लेकिन अब जो न्यूज़ निकल के आ रही है कि उन्होंने इस क्वार्टर में थैंकफुली कुछ नहीं बेचा है, यानी कि ढाई सौ तीन सौ मिलियन डॉलर के bitcoin अभी भी वो होल्ड कर रहे हैं। और institutions are moving very quickly in cryptocurrency space, ये कहना है कॉइन बेस एग्जीक्यूटिव का। अब ये जो लाइन है ना, इंस्टीट्यूशंस, वेल्स, इसका खेल आपको समझना ज़रूरी है। ये तो थी ओवरऑल न्यूज़, लेकिन ये जो वीडियो बना रहे हैं उसका पर्पज़ है एक जो interesting shocking data हमें लगा और जिसको एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। आप इसके बारे में देखिए, ये चार्ट को स्टडी कीजिएगा। क्रिप्टो क्वांट ने ये शेयर किया है, उनके जो सीईओ हैं की योंग जू। अब 2018 से आज हम बात कर रहे हैं 2022 के अंदर अक्टूबर। यहाँ पर जब भी मार्केट पंप करती है या रिटेलर अपनी होप खोने लगते हैं, आप ये देखिएगा 2018 के अंदर, 17 के अंदर जब इसने पीक किया, उसके बाद जब ये डाउन आया लगभग 8000 डॉलर के आसपास, तो भैया रिटेलर्स होपलेस हो गए और यहाँ पे ज़्यादातर रिटेलर्स ट्रेड कर रहे थे। लेकिन जब ये मार्केट फिर फॉल करी, जो कि आ गया था तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार डॉलर के आसपास bitcoin. अब ये देखिए बीस हज़ार डॉलर से साढ़े तीन हज़ार डॉलर अगर bitcoin आ जाएगा तो अच्छे खासे लोगों की हालत ख़राब हो जाएगी। और ये चीज़ तो हमने लाइव देखी है, ये चीज़ हमने जो है, हम इसके साक्षी रहे हैं और यही चीज़ हम वीडियो के टाइम पे बताते थे उस टाइम पे भी कि होप मत लूज़ करो। ये जो एक डेढ़ साल था ना, बड़ा टफ था 2019 2020 तक का, बड़ा टफ था हाफिंग से पहले का और हाफिंग के कुछ टाइम बाद का भी। अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, इन चीज़ों को समझना आपको ज़रूरी है ताकि आप एनालाइज कर पाओ और यहाँ पे समझ पाओ कि पेशेंस, सब्र दिखाना हमें हमें क्यों ज़रूरी है Cryptocurrency market के अंदर।
जो है दिसंबर 2017 के अंदर हमने पीक देखा था bitcoin का, जब एक रैली आई थी bitcoin हाफिंग के बाद में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टेस्ट होते रहे पेशेंस, जब मार्केट यहाँ से डाउन करी और वेल्स ने यहाँ पे खेल किया। अब रिटेलर्स, आज की सिचुएशन भी भैया ऑलमोस्ट वैसी है। यहाँ पे सीन क्या हो रहा है कि bitcoin के लिए इस टाइम पे जो रिटेलर है वो होपलेस हुआ पड़ा है, वो एंट्री नहीं देख रहा है, वो कुछ नहीं कर रहा है। लेकिन ये जो ग्रीन सर्कल आपको दिख रहा है, वेल्स यहाँ लगातार बाइंग कर रही थी 2019 के अंदर, और उसके बाद हमने पंप देखा 2019 मिड में, और वो भी लगभग पंद्रह चौदह हज़ार डॉलर तक इस प्राइस को ले गए। फिर वहाँ पे रिटेलर के अंदर दोबारा जान आने लगी कि भैया हमें तो अब तो और अब पंप करेगा और आगे जाएगा। लेकिन वहाँ पे रिटेलर्स तो ज़्यादा एक्टिव थे, खेल कर रहे थे, लेकिन फिर धीरे स्लोली स्टेडली जाके डाउन आया। और ये चीज़ है कोरोना के टाइम की, आपको याद होगा दोबारा से चार पाँच हज़ार डॉलर पे bitcoin आ गया था। हर कोई डरा हुआ था कि भैया कोरोना के आगे पिक्चर क्लियर ही नहीं हो रही थी, लेकिन दोबारे से यहाँ पे वेल्स एक्टिव हुई। ये देखो रिटेलर्स जो हैं ये पीक करता है। अगर आप देखोगे all exchanges to derivative exchanges flow means अगर देखते हो थर्टी डे मूविंग एवरेजेस का, तो जब वेल्स होती हैं ये तो पीक करता है, लेकिन जब वो डाउन होता है, आप देख लीजिए ये डाउन है, मार्केट जो है अपने लोएस्ट पे है, वेल यहाँ खेल कर रहे हैं, और यहाँ पर जो है जब ऊपर चला जाता है तो रिटेलर्स खेल करते हैं, बाइंग सेलिंग करते हैं। अब फिर जब डाउन आ गया है 2020 के अंदर कोरोना के टाइम पे, लोग होपलेस थे, लेकिन वेल्स ने यहाँ खेल किया। फिर ये साठ पैंसठ हज़ार डॉलर तक गया, फिर थोड़ा सा डाउन आया चालीस हज़ार तीस हज़ार डॉलर, फिर हमने जो है उसको दोबारे से सत्तर हज़ार डॉलर देखा और वहाँ पे लगने लगा कि भैया इससे आगे जो है ये एक लाख दो लाख डॉलर जाएगा, और ऐसी माहौल बना भी हुआ था। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, सत्तर हज़ार डॉलर एक रेजिस्टेंस मिला और वहाँ हमने इसको दोबारा से डंप होते देखा। अब यहाँ पर धीरे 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 वो डंप हुआ और आज की डेट में bitcoin उसी सिचुएशन के अंदर है जिस सिचुएशन के अंदर पिछले पाँच साल के अंदर दो बार ये जा चुका है। अब उसके बाद हमें यहाँ पर फिर वही सिचुएशन है, लेकिन डिफरेंस देखो यहाँ पे इस चार्ट के अंदर और यहाँ पर कितना बड़ा खेल चल रहा है। वॉल्यूम देखो, सारी चीज़ें देखो, आपको समझ में आएंगे कि वेल्स या इंस्टीट्यूशंस कितने एक्टिव हैं यहाँ पर। ये चीज़ आपको दिख रही है और यही चीज़ अभी देखने को मिल रही है जुलाई से आज की हम बात करें तो।
तो भैया आपको इन शॉर्ट समझ में आ गया होगा कि पिछले पाँच साल के अंदर क्या खेल चला है, वेल्स कब एक्टिव रहती हैं, रिटेलर्स कब एक्टिव रहते हैं, और यूजुअली वेल्स जो है रिटेलर्स पे हावी होती हैं। जब ये पंप करेगा फिर यहाँ पे रिटेलर्स एक्टिव होंगे। एक्टिव होना है तो ये चार्ट्स को देखो, ये डाटा को देखो और इसके आसपास यहाँ एंट्री आपको बनानी चाहिए। यहाँ से 10-20 परसेंट की गुंजाइश हो सकती है गिरने की, लेकिन यहाँ से पंप होने की गुंजाइश आप सोचिए क्या हो सकती है। अब यहाँ पर आप तो अभी तक तो हमने बात करी वेल्स की, अब आप समझिएगा रिटेल का, रिटेलर्स का, का क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे 2000, अगर मैं 24 दिसंबर 2021 को इन्हीं ने रिटेलर्स का भी डाटा जो है शेयर किया था। अब यहाँ पर अगर आप चार्ट को देखोगे, bitcoin फ्यूचर्स ट्रेडर्स जो हैं वो ज़्यादातर वेल्स हैं, एक्टिव हैं। अब यहाँ पर देखते हैं जब इन्होंने डाटा शेयर किया था उस टाइम पे रिटेलर्स ज़्यादा एक्टिव थे, और रिटेलर्स जब एक्टिव थे उसके बाद हमने क्या देखा, डंप देखा। वेल्स कब एक्टिव थी आप देखो, जब वेल्स एक्टिव होती हैं ये जो चीज़ है आपको पीक पे दिखती है, लेकिन जब रिटेलर एक्टिव होते हैं यानी कि आप जो है डंप ही फ्यूचर में देखने वाले हो देर सवेर के अंदर। तो ये आपको चार्ट्स को क्लोजली ऑब्जर्व करना है, ये चीज़ों को एनालाइज करना है और थोड़ा सा सब्र दिखाना है ताकि आप जो है आइडिया लगा सको कि भैया मार्केट के अंदर चलता क्या है और आपको क्या वेल्स की तरह खेल करना है या आपको रिटेलर की तरह जब दुनिया लाइन में लगी होगी तब लाइन में लगना है। चॉइस आपके ऊपर है, लेकिन पूरी रिसर्च करो, सारी चीज़ों को एनालाइज करो, रिस्क उतना लो जितना आप झेल सको और रात की नींद अच्छी आए। लेकिन शॉर्ट टर्म में ट्रेडर्स bitcoin को लेके सिचुएशन क्या हुई पड़ी है। आज है फ्राइडे, आज होनी है जो जो ऑप्शंस की एक्सपायरी, और यहाँ पर 19 से बीस हज़ार डॉलर के बीच के अंदर अगर हम देखते हैं तो जो बिल्स एंड बियर की बात करते हैं, बेयर बोल लो, बिल बियर बोल लो, तो क्योंकि बियर से बहुत सारे लोग कुछ और ही समझने लगते हैं, बुल्स और बेयर की बात करते हैं तो यहाँ पर वो इक्वल सिचुएशन के अंदर हैं, दोनों प्रॉफिट बनाते हैं अगर इसके बीच में यहाँ रहता है। लेकिन अगर ये अट्ठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार डॉलर से नीचे क्लोज करता है, जिसके चांसेस बन सकते हैं, तो यहाँ पर 80 मिलियन डॉलर्स तक बेयर्स बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर गेम चेंज करना है तो बुल्स के लिए यहाँ पर 20 से इक्कीस हज़ार डॉलर के बीच में अगर वो क्लोज करते हैं तो वहाँ वो पैसा कमाते हैं पिचासी अस्सी मिलियन डॉलर। अगर उसके ऊपर 20 से इक्कीस हज़ार डॉलर पे क्लोज करते हैं और हज़ार दो हज़ार डॉलर ऊपर नीचे होना bitcoin के अंदर कोई बड़ी बात नहीं है, तो वहाँ डेढ़ सौ मिलियन डॉलर का खेल होता है। ये चीज़ आपने हमने जो है अपनी पुरानी वीडियो के अंदर आपको बताया था।
चीज़ों को समझो, खेल क्या चलता है, मार्केट के अंदर सिचुएशन क्या है, डाटा क्या कहता है, आप इन सारी चीज़ों को समझोगे ना। सबसे बड़ा सवाल, क्यों मैं इस Cryptocurrency market के अंदर टिकूं भैया, ये सबसे बड़ा सवाल है। अब यहाँ पर आप डिसाइड करो आपको क्या करना है। Average amount of future deposit to the derivative exchange from other exchanges relatively big, very high पिछले पाँच साल के अंदर जो रहा है। ये सारी चीज़ों को आपने सोचना है, उस हिसाब से ट्रेड करना है और चीज़ों को समझना है। आपको क्या लगता है कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर कर दीजिएगा ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप जहाँ आपका मन करे, और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करके जाइएगा। तो अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।